हेलो दोस्त, कैसे हैं आप लोग? We were discussing geography and I have already discussed more than one chapter I think, और in this chapter I will discuss about the rivers of the geography. देखिए, यहाँ शॉर्ट डिस्कशन होगा और डिस्कशन का मतलब ये है कि मैं जो नोट्स डाला हूँ ना, मैं सिर्फ उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं पढ़ाने बैठता हूँ ना तो एक टॉपिक लगभग एक से डेढ़ घंटे में ख़त्म होती है और अब उसको एक से डेढ़ घंटे करवाने बैठूंगा तो फिर टाइम लंबा हो जाता है। तो मैं कोशिश करूँगा कि जितना मैं आपको समझा सकता हूँ शॉर्ट नोट्स में उतना समझाने की कोशिश करूँगा, और आप लोग भी थोड़ा सा अपने तरफ से एफर्ट्स लगाइए और पढ़िए, शायद समझ जाइएगा, क्योंकि नोट्स आप लोगों के दृष्टिकोण से ही, ही बनाया गया है ताकि आप लोग अच्छे से समझ जाए। और दूसरी बात मैं ये बता देना चाहता हूँ कि इस नोट्स में जो दिया हुआ है ना, उसको अगर पढ़ लोगे ना, पेपर हो जाएगा ना, उसके बाद यहाँ से आप एक बार क्रॉस चेक कर लेना, जो क्वेश्चन आएंगे मोर एंड लेस 90 से लेकर 95%, एक दो सवाल छूट जाए तो छूट जाए, बाकी सारे सवाल यहाँ से हो जाएंगे। ये मेरा पिछले 5 साल के एक्सपीरियंस कह रहा है, क्योंकि मैंने इस नोट्स को बनाया है उसी के पर्सपेक्टिव्स में रखकर जो सवाल वहाँ से जिस टॉपिक से पूछे जाते हैं। ओके, तो देखते हैं, शुरू करते हैं। ओके, शॉर्ट डिस्कशन ही रहेगा फ्रेंड्स, आप लोग इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज रिवर पढ़ रहे हैं, दो चैप्टर हमने कर रखा है। रिवर में क्या करेंगे हम, रिवर में बिहार का रिवर होगा, वेटलैंड होगा, लेक्स होगा, और जो भी सिटी रिवर्स के बैंक्स पे सिचुएटेड है उसके बारे में भी पढ़ेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बिहार जो है ना फ्लड्स के लिए जाना जाता है और as well as drought, drought के लिए भी जाना जाता है। सूखा और बाढ़ दोनों होता है बिहार में। बिहार में दो प्रकार की नदी प्रवाहित होती है, एक तो हिमालयन रिवर जो हिमालय से निकलती है, आपको बिहार का नक्शा पता होगा, ये बिहार का नक्शा है, मैं यहाँ कंप्लीट नहीं बना पा रहा हूँ। ओके, यहाँ बीच से जो रिवर जा रही है, ये वाली जो लाइन है, ये रिवर जिसको मैं कर रहा हूँ क्रॉस, ये गंगा नदी है जो बिहार के बीचों बीच काटते हुए पार करती है। ऊपर से कुछ रिवर जैसे घाघरा आती है, फिर गंडक आती है, फिर बागमती है, फिर कोसी है, ओके, फिर महानदी है। कुछ नदी ऐसे आती है, फिर यहाँ साउथ से कुछ नदी जाती है नॉर्थ की दिशा में, ये कर्मनाशा है, फिर सोन है, फिर पुनपुन है। ओके, ऐसे कुछ नदियाँ जाती है जो गंगा नदी में मिलती है। तो मेन जो मेजर रिवर है बिहार की वो गंगा है, और गंगा नॉर्थ से कुछ रिवर आकर गंगा में मिलती है और साउथ से रिवर आकर कुछ गंगा में मिलती है। तो गंगा नदी के ही ट्रिब्यूटरीज हैं, उसके अलावा जो गंगा नदी के अलावा जो रिवर है गंगा नदी के ही ट्रिब्यूटरीज रिवर्स माने जाते हैं। तो मेन रिवर क्या हो गया, गंगा हो गया, और बाकी जो गंडक, घाघरा, कोसी, बागमती, महानदी, महानंदा सॉरी, ये सब क्या ट्रिब्यूटरीज हो गए। देखिए रिवर, चलिए ठीक है, फिर मैं डिटेल में घुस रहा था। ओके, तो दो प्रकार की रिवर है, हिमालयन रिवर है और पेनिनसुलर रिवर है। जो साउथ से रिवर आती है, देखिए अब हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर में क्या क्या डिफरेंसेस है, इसको थोड़ा हम डिस्कस कर लेते हैं। हिमालयन रिवर क्या है, जो हिमालय से रिवर आती है उत्तर से दक्षिण दिशा में आती है, ध्यान रखिएगा नॉर्थ से साउथ में, क्योंकि गंगा यहाँ है, हिमालय ऊपर में है, तो हिमालय से निकल कर गंगा में मीट करेगी तो उत्तर से दक्षिण दिशा में आएगी। और जो पेनिनसुलर रिवर है, जो पठारी रिवर है, पठारी रिवर क्या करती है, साउथ में पठार मतलब किसका पठार, नागपुर प्लेट्यू हो गया, छोटा नागपुर प्लेट्यू हो गया, उसके बाद अमरकंटक प्लेट्यू हो गया, विंध्याचल के प्लेट्यू हो गए, यहाँ से रिवर निकल के जाते हैं। पेनिनसुलर इंडिया तो साउथ इंडिया में पड़ता है बिहार के, ओके। तो यहाँ से निकल कर जाएगी तो नॉर्थ दिशा में बहेगी और गंगा में जाकर मिलेगी, ऊपर वाली नदी भी गंगा में आकर मिलने की कोशिश करती है और फाइनली मिलती है, ओके। तो ये जो पेरेनी हिमालयन रिवर है वो नॉर्थ से साउथ दिशा में आकर मिलती है और जो पेनिनसुलर रिवर है वो साउथ से नॉर्थ दिशा में चलती है, इसको यहाँ लिखा गया, ओके। जो हिमालयन रिवर है वो सदाबहार रिवर होती है जिसको पेरेनियल बोलते हैं, और पेनिनसुलर रिवर है वो सीजनल रिवर है जो बरसाती है, वर्षा के दिन में ही पानी होती है और जनरली जब वर्षा खत्म होती है तो पानी की धारा बिल्कुल कम हो जाती है, पानी की प्रवाह कम हो जाती है। हिमालयन रिवर में हमेशा पानी रहती है, इसलिए इसको हम सीजनल बोलते सॉरी पेरेनियल बोलते हैं या सदाबहार बोलते हैं। हमेशा पानी रहने का एक रीज़न है इसमें, क्योंकि ये जो आइस वर्ग है या फिर जो ग्लेशियर है वो पिघलता है और जिस पिघलने से ही पानी आती है। हिमालयन रिवर काफ़ी यंग है क्योंकि हिमालयन जो पर्वत है वो पेनिनसुलर इंडिया से काफ़ी यंग है, इस वजह से हिमालयन रिवर यंग है। और हिमा, हिमालयन हिमालयन रिवर मियांडर फॉर्म करती है, जिसको मार्ग बदलने में माहिर होती है, ऐसे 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 करके चलती है ना, सांप वाली चाल, ऐसे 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 जो चलती है, इसको मियांडर मियांडर बोलते हैं। और जो पेनिनसुलर रिवर है ये मियांडर फॉर्म नहीं करती है, ओके। चलिए बेसिक डिफरेंसेस था हमने देख लिया। अब नॉर्थ रिवर, नॉर्थ बिहार के बारे में कुछ रिवर है उसको हम पढ़ लेते हैं फटाफट। देखिए ये रिवर का नाम है, इसमें ओरिजिन दे रखा है, ये मर्ज कहाँ करती है, मतलब एक तरह से ड्रेन कहाँ जाकर एंटर कर जाती है, किसमें मिलती है, उसके बाद लेंथ क्या है बिहार में। पहला रिवर गंगा है जो गंगोत्री ग्लेशियर से मिलती है और बिहार में चौसा बक्सर के पास एंटर करती है, ओके। और ये फाइनली बे ऑफ बंगाल में जाकर मर्ज कर जाती है, मतलब drain into the Bay of Bengal, okay. बाकी लेंथ, इसका टोटल लेंथ देखें तो पाँच पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है और बिहार में इसका फोर फोर्टी फाइव किलोमीटर है, ओके। इस बात को ध्यान रखना है। अगला रिवर है घाघरा रिवर है। घाघरा रिवर में ये कहाँ से निकलती है? तिब्बत से निकलती है इसका ओरिजिन, और बिहार में कहाँ मिलती है? बिहार में गंगा में सारण में मिल जाती है और इसकी लेंथ जो है 83 किलोमीटर है बिहार में। अगला रिवर गंडक है। गंडक जो है नेपाल से निकलती है, बिहार में गंगा, गंगा में सोनपुर के आसपास आकर मिल जाती है और इसकी जो लेंथ है 260 किलोमीटर बिहार में है। अब अगला रिवर जो है बूढ़ी गंडक है। बूढ़ी गंडक जो सोमेश्वर रेंज की जो पहाड़ियां हैं वहां से निकलती है। सोमेश्वर रेंज की पहाड़ियां कहाँ है फ्रेंड्स, आपको पता होगा पश्चिमी चंपारण में पाई जाती है, चंपारण वाली जो जिला है वहाँ पाई जाती है। और गंगा में खगड़िया के आसपास आकर मिलती है। कहाँ आकर मिलती है? गंगा में खगड़िया के आसपास आकर मिलती है। गंगा में खगड़िया पे के आसपास मिल जाती है और बिहार में इसकी लेंथ जो है 320 किलोमीटर है। मैं एक बात बता दूं कि जो नोट्स है ना मैं अपने चैनल पे डाला हूँ, जो मेरा टेलीग्राम चैनल है Edu ketan के नाम से, तो आप लोग वहाँ से इसको एक्सेस कर सकते हैं और इजीली यहाँ से रिवाइज करने में आपको सुविधा मिल जाएगी, नोट्स आपको समझ में आ जाएगा। बहुत ही शानदार नोट्स बना हुआ है। चलिए बागमती, बागमती और जो कमला रिवर है कहाँ से निकलती है? दोनों महाबलेश्वर रेंज जो है नागपुर वाले वहाँ से निकलते हैं और फाइनली कहाँ आकर मिलते हैं? कोसी में मिल जाते हैं। और बागमती का जो लेंथ है वो 390 किलोमीटर है, okay, three nine, three ninety four kilometre है। कितना? 394 किलोमीटर है। चलिए अगला देखते हैं कोसी। कोसी जो है गोसाई स्थान पर्वत है, ओके, गुरु गोसाई स्थान है नेपाल में, वहाँ से निकलती है और बाकी गंगा में कुर्सेला कटिहार के आसपास आकर मिल जाती है, जिसकी लेंथ 260 किलोमीटर दे रखा है। चलिए अगला देखते हैं, अगला में क्या है। अगला में एक सेकंड फ्रेंड्स, महानंदा रिवर है। महानंदा रिवर वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट से निकलता है और दार्जिलिंग जो माउंटेन है वहाँ से निकलता है और गंगा में मालदा में जाकर मिलती है, जो कि मालदा वेस्ट बंगाल में, बिहार में महानदी रिवर नहीं मिलती है गंगा में, इस बात को ध्यान रखना है, ओके। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे में क्या है, साउथ इंडिया का कुछ रिवर है। साउथ इंडिया का रिवर के बारे में हम देख लेते हैं। साउथ इंडिया का रिवर कर्मनाशा है, जो विंध्याचल के माउंटेन से निकलता है, गंगा में चौसा के आसपास मिलती है। अगला रिवर सोन है, ये ई नहीं होगा, ओके, सोन है और अमरकंटक एमपी में आकर निकल मिल, अमरकंटक एमपी से आकर निकलता है और गंगा में दानापुर के आसपास मिल जाती है। अगला रिवर पुनपुन है, जो झारखंड के पलामू डिस्ट्रिक्ट से निकलता है और गंगा में फतुआ के आसपास मिल जाती है। प्रीवियस ईयर में पूछा गया है सवाल, ओके। फल्गु जिसको निरंजना बोलते हैं, वो छोटा नागपुर के प्लेट्यू से निकलता है और गंगा प्लस पुनपुन में आकर मिल जाती है। कहाँ मिलती है? गंगा प्लस पुनपुन में आकर मिल जाती है। उसके बाद अजय, मतलब ये पुनपुन में मिलती है और पुनपुन फाइनली कहाँ आकर मिलती है? गंगा में। फल्गु किसमें मिलती है? पुनपुन में। पुनपुन फाइनली कहाँ आकर मिलती है? गंगा में, ध्यान रखिएगा। अजय जम्मू से निकलती है और जम्मू से निकलने के बाद ये झारखंड जाती है और झारखंड से फिर वेस्ट बंगाल जाती है और वेस्ट बंगाल में गंगा में जाकर मिलती है। ध्यान रखिएगा, अजय बिहार से निकलती है, बिहार से निकलने के बाद झारखंड चली जाती है और झारखंड जाकर वहां से फिर वेस्ट बंगाल चली जाती है और वेस्ट बंगाल जाकर वहां गंगा में मिलती है। बिहार में गंगा में नहीं मिलती है, ध्यान रखिएगा। एक क्यूल है, क्यूल हजारीबाग झारखंड से निकलती है और गंगा में लखीसराय के आसपास आकर मिलती है। और ध्यान होगा क्यूल पुल भी है लखीसराय जिला में, जो लोग बिहार से बिलोंग करते होंगे। एक सतरी रिवर है जो छोटा नागपुर प्लेट्यू से निकलता है और क्यूल रिवर के साथ ही गंगा में मिलती है। क्या क्यूल रिवर के साथ ही गंगा में मिलती है। चलिए इंपॉर्टेंट सिटीज जो बिहार के रिवर बैंक पे बसा हुआ उसको हम देख लेते हैं। गंगा नदी पे कौन कौन सा बसा हुआ है? पटना है, मोकामा है, भागलपुर है, छपरा है, बक्सर है, मुंगेर है। इसके अलावा भी कुछ सिटी हैं जो गंगा नदी पे बसा हुआ है, लेकिन हम इंपॉर्टेंट देख रहे हैं, ओके। गंडक पे कौन कौन बसा हुआ है? हाजीपुर बसा हुआ है, सोनपुर बसा हुआ है। एक बात ध्यान रखिएगा, जो पाटलिपुत्रा सिटी है वो गंगा, सोन और जो हमारा गंडक नदी के संगम पे बसा हुआ है, ओके। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगला रिवर हो जाएगा, अगला सिटी जो है मुजफ्फरपुर है, खगड़िया है और समस्तीपुर है जो बूढ़ी गंडक पे बसा हुआ है। अगला देखते हैं दरभंगा जो है बागमती रिवर पे बसा हुआ है, गंगा जो है फल्गु पे बसा हुआ है, ओके। और फतुआ जो है पुनपुन और प्लस गंगा पे बसा हुआ है, मीन्स क्योंकि वो फतुआ जो है गंगा और पुनपुन पे बसा हुआ है। चलिए ठीक है, अब वाटरफॉल देख लेते हैं क्या है। एक इंपॉर्टेंट वाटरफॉल है काकोलत। काकोलत जो है वो नवादा में बसा हुआ है, जिसकी लेंथ जो है 47 मीटर है। उसके बाद तेलहार है जो कारकत कैमूर में है, ध्यान रखिएगा। दुर्गावती है जो 90 मीटर ऊंचा है, ओके।
ये रोहतास में पाया जाता है, इसको ध्यान में रखना है। और रोहतास में और कुछ हैं जो दुर्गावती हो गया, उसके बाद फिर धुआं कुंड धुआँ कुंड है, उसके बाद मंझार कुंड है, ये सब सासाराम रोहतास में पाया जाता है। उसके बाद करनासा है, करनासा बक्सर में पाया जाता है, ओके। चलिए आगे देखते हैं, कुछ झील हैं जिसको वेटलैंड्स बोलते हैं, ओके। झील में देखते हैं कावरताल लेक जो बिहार में बेगूसराय जिला में पाया जाता है और ये थर्टी नाइन्थ रामसर साइट था, ध्यान रखिएगा, ऐसे पूछ ले कि कावरताल लेक को कब किस किस ईयर रामसर साइट का दर्जा मिला और कौमी मतलब किस रामसर साइट का दर्जा मिला, मतलब किस नंबर का, ओके, ये भी ध्यान रखना है। गोगाविल और या फिर घोगना विल बोलते हैं जो कटिहार में पाया जाता है और ये कम्युनिटी रिजर्व भी है, ध्यान रखिएगा, बिहार का पहला कम्युनिटी रिजर्व है गोगाविल। उसके बाद कुशेश्वर दरभंगा में पाया जाता है ये भी। उसके बाद सिमरी है जो सहरसा में पाया जाता है, सिमरी बख्तियारपुर वाली झील, ओके। उसके बाद जोगतपुर है, जोगतपुर भागलपुर में पाया जाता है। उसके बाद घोड़ा कटोरा है जो राजगीर में नालंदा में पाया जाता है, ये सब झील है, ध्यान रखिएगा। अनुपम झील है जो कैमूर में पाया जाता है। सरैया मान है बेतिया में पाया जाता है। पिपरा मान है जो पिपरा में पाया जाता है और मोती झील है जो मोतिहारी में पाया जाता है। इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है, ये सवाल पूछ सकते हैं और यहाँ से सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। कुछ डैम्स हैं जिनको नहरें बोलते हैं, त्रिवेणी तिरहुत और त्रिवेणी तिरहुत डैम जो है वो गंडक नदी पे है, कहाँ है त्रिवेणी तिरहुत डैम जो है, त्रिवेणी तिरहुत और डॉन, क्या डॉन जिसको बोलते हैं, त्रिवेणी तिरहुत और डॉन, तीन डैम जो है गंडक नदी पे बसा हुआ है। और ये पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर और वैशाली के एरिया को पानी पटाने में काम करती है। सकरी डैम है जो सकरी नदी पे बसा हुआ है, ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं ईस्ट कोसी, ईस्ट कोसी है जो राजपुर राजापुर से निकलती है और वेस्ट कोसी जो है वो वेस्ट कोसी नदी से निकलती है। ईस्ट कोसी, ईस्ट कोसी और वेस्ट कोसी दोनों किससे निकलती है? कोसी नदी से निकलती है। और ईस्ट कोसी जो है राजापुर से निकलती है, वेस्ट कोसी, ओके, ध्यान रखिएगा। एरिया जो है ये किसको किसको कवर करता है? अररिया को करता है, पूर्णिया को करता है, सहरसा से कर, करता है, सुपौल को करता है, ओके। अब फिर अगला है वेस्ट कोसी जो है ये ईस्ट कोसी वाला एरिया है। वेस्ट कोसी किस किस को कवर करता है? वेस्ट कोसी करता है, दरभंगा को करता है, मधुबनी को करता है, बेगूसराय को करता है, ध्यान रखिएगा वेस्ट कोसी और ईस्ट कोसी में, क्योंकि ये कोसी नदी है यहाँ, ओके, ये कोसी नदी है, यहाँ से कुछ इधर निकलती है डैम, कुछ इधर निकलती है, इधर को ईस्ट कोसी डैम कहेंगे और इधर इसको हम क्या कहेंगे? वेस्ट कोसी डैम कहेंगे। वेस्ट में क्या हो जाएगा? दरभंगा आ जाएगा, मधुबनी आ जाएगा, बेगूसराय आ जाएगा, ईस्ट में आ जाएगा अररिया आ जाएगा, पूर्णिया आ जाएगा, सहरसा आ जाएगा, सुपौल आ जाएगा, ठीक है, ओके। अब ईस्ट में सोन नदी पे भी जो दो डैम बना हुआ है, यहाँ सोन नदी है तो सोन नदी पे भी एक वेस्ट डैम है, वेस्ट सोन नदी और ईस्ट सोन नदी। ईस्ट सोन नदी में क्या है, ईस्ट और वेस्ट दोनों सोन नदी पे बसा हुआ है। ईस्ट सोन नदी जो है ये औरंगाबाद, गया और भा, भागलपुर और पटना को पानी देती है और वेस्ट जो है सोन नदी, सॉरी भागलपुर नहीं भोजपुर है, हाँ भोज वेस्ट जो सोन नदी है वो ये भोजपुर, रोहतास और बक्सर को देती है। ओके, ध्यान रखिएगा भागलपुर नहीं है, क्षमा चाहता हूँ, भोजपुर है। आगे चलिए, आगे देखते हैं। आगे गंगा है, गंगा के बारे में इसके कुछ ओरिजिन्स है, कहाँ से निकला है, क्या किया है, कैसे किया है, इन चीज़ को देखते हैं। फिर घाघरा है, कुछ नदी का इंपॉर्टेंट ओरिजिन्स है जिसको हमने करा है। ओके, इस बात को थोड़ा सा हम देख लेते हैं, जल्दी देख लेंगे, आप लोग को पता ही होगा। सिर्फ बता देता हूं कि नोट्स में क्या क्या दे रखा है। देखिए गंगा जो कुछ इंपॉर्टेंट नदी है, जो गंगा है उसके बारे में शॉर्ट डिस्कशन करते हैं। गंगा है जो गंगोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड से निकल रहा है, निकला है, टोटल लेंथ पाँच सौ, दो सौ पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है, बिहार में चार सौ पैंतालीस किलोमीटर है। और इनके जो कुछ ट्रिब्यूटरीज है, मतलब ये गंगा कैसे बनाई, अलकनंदा और भागीरथी देव प्रयाग प्यार का मिला। देखिए आप लोगों को थोड़ा सा ये प्रयाग को याद करने में कंफ्यूजन होगा, तो अलकनंदा और भागीरथी देव प्रयाग पे इसलिए मिला है। और देव प्रयाग हम कैसे याद रखें, क्योंकि गंगा देवी की रूप है, गंगा माता की रूप है, गंगा मैया की रूप है, गंगा देवी की रूप है, तो देवी से देव प्रयाग इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। थोड़ी सी चीज़ थी, मैं सोचा बता देता हूँ आप लोगों के साथ, आपको हेल्प मिल जाएगी। कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है जो उत्तर से आकर मिलती है, वो घाघरा है, गंडक है, बूढ़ी गंडक है, कोसी है, सोन है, पुनपुन है, फल्गु है, ओके, मोरहार है और बदुआ है, ठीक है। उसके बाद जो कुछ नीचे वाला जो है अजय है, महानंदा है, अजय और महानंदा मीट करता है गंगा को कहाँ, वेस्ट बंगाल के पास। और उसके बाद बिहार गंगा कहाँ एंटर करती है, चौसा में करती है, ध्यान रखिएगा। और बांग्लादेश में इसको पद्मा के नाम से जाना जाता है, कहाँ, पद्मा के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला देखते हैं, घाघरा ओरिजिन कहाँ है, मानसरोवर है तिब्बत में। बिहार एंटर कहाँ करती है, सिवान में। और गंगा को कहाँ मिलती है, सारण, वही सारण में ही मिल, मिलती है। आका मतलब ऑल्सो नोन एज क्या क्या, मतलब घाघरा को और किन नाम से जाना जाता है, आका का मतलब है ऑल्सो नोन एज, मतलब अदर किन नामों से जाना जाता है। जैसे सरयू हो गया, घाघरा हो गया, गोरा हो, गोगरा हो गया, ओके, और करनाली हो गया जिसको नेपाल में बोलते हैं। बाकी ट्रिब्यूटरीज में देखिए राप्ती है, छोटी गंडक है, शारदा है, भेरी है, सेती है, ये सब है। अगला रिवर है गंडक। गंडक जो है काली गंडक त्रिशूल प्लस त्रिशूल से बनकर बना है, और इसको अन्य नाम जो है गंडक का, ये सप्त गंडक भी बोलते हैं, उसके बाद शालिग्रामी भी बोलते हैं, ओके, इन सब चीज़ों इनको गंडक को बोलते हैं। उसके बाद गंडक जो है बिहार में, गंडक जो है जॉर्ज गॉर्ज फॉर्म करता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, वेली जो बोलते हैं, गॉर्ज जो होता है वेली होता है, ओके। और एंटर जो करता है बिहार में वो भैंसा लूटन जगह है, वहाँ वेस्ट चंपारण में वहाँ एंटर करता है बिहार में, ओके। और उसके बाद बाउंड्री बनाती है उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच में। इसके कुछ ट्रिब्यूटरीज है, आप देख सकते हैं, काली गंडक है, त्रिशूल है, बूढ़ी गंडक है, मुर्सी है, उसके मुर्सी गंडक है, उसके मांडी है, ओके। बूढ़ी गंडक के बारे में देख लेते हैं। बूढ़ी गंडक के बारे में ओरिजिन जो है सोमेश्वर रेंज की पहाड़ी में है, गंगा खगड़िया के आसपास मिलती है, ओके, गंगा में खगड़िया के आसपास मिलती है। उसके बाद इसको सिकराना भी बोलते हैं बूढ़ी गंडक को। ट्रिब्यूटरीज में मसान है, बेलोर है, त्यूअर है, उसके बाद धनौती है, ओके, ये कुछ ट्रिब्यूटरीज है। आगे बागमती को देखते हैं, बागमती कहाँ से निकलती है? बागमती का ओरिजिन है महा महा महाभारत रेंज का जो नेपाल का है वही ओरिजिन है, बिहार में एंटर करती है सीतामढ़ी के पास। ट्रिब्यूटरीज में है लाल बाकिया है, लखनदेई है, मनहोरा है, अधवरा है, विष्णुमती है, ओके, ध्यान रखिएगा। और काठमांडू काठमांडू एंड पशुपति जो टेंपल है वो बागमती रिवर पे ही सिचुएटेड है। अगला कोसी है, ओरिजिन जो है गोसाई स्थान है, नॉर्थ ईस्ट नेपाल में पाया जाता है, इसको सप्तकोशी नेपाल में जाने जाते हैं। उसके बाद सोरो ऑफ बिहार बोले जाते हैं। इसके कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है, अरुण है, तोमर है, लीखू है, ओके, ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है। आगे आगे इसी पे कोसी डैम बना हुआ है, ध्यान रखिएगा। आगे जो है महानदी है, सॉरी हाँ महानंदा होगा, क्या होगा? महानंदा, महानदी नहीं, ओके, महानंदा क्या है? आगे जो है महानंदा है, महानदी नहीं है, सॉरी, महानदी तो उड़ीसा से निकलता है, क्या है? महानंदा है, ओके। चलिए आगे देखते हैं, ये ओरिजिन इसका क्या है? दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट है और बिहार में कहाँ एंटर करता है? किशनगंज में करता है और गंगा को मालदा वेस्ट बंगाल में जाकर मिलती है, ध्यान रखिएगा बिहार में नहीं मीट करती है। इसके कुछ ट्रिब्यूटरीज है, पाइनोर है, नागर है, बालसर है, ओके। अगला है करमनासा, ध्यान रखिएगा, क्षमा चाहता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक है, महानदी नहीं महानंदा हो जाएगा, ओके। करमनाशा जो है, अब करमनाशा है, इसका ओरिजिन क्या है? कैमूर प्लेट्यू से निकलता है, गंगा को चौसा बक्सर में मिलता है और इसको इम्प्योर नदी माना जाता है। ऐसा बोला जाता है कि अब ज़्यादा पाप किए हैं तो करमनाशा में नहा लो, सॉरी अगर ज़्यादा पुण्य किए हो तो करमनाशा में नहा लो, आपके पुण्य धुल जाएंगे, और ज़्यादा पाप किए हो तो गंगा में नहा लो, आपके पाप कट जाएंगे, ऐसा माना जाता है। खैर ये मिथ्य है, ओके। सोन नदी, सोन नदी के बारे में देखते हैं, ओरिजिन इसका अमरकंटक एमपी में है, उसके बाद बिहार एंटर करता है रोहतास और घोरवा के बीच में, ओके। चलिए आगे देखते हैं, second largest tributaries of Ganga माना जाता है, जिसकी लेंथ सात सौ चौरासी किलोमीटर है। ट्रिब्यूटरीज है रिहांद है, उसके बाद कहर है, ओके बाद नॉर्थ क्यूल है, देहरी डैम इसी पे बना हुआ है, रोहतास में जो देहरी डैम है, डेहरी ऑन सोन जिसको बोलते हैं, इसी पे बना हुआ है। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है। आगे पुनपुन है, पुनपुन में ये कहाँ से निकला है? पुनपुन जो है पलामू छोटा नागपुर प्लेट्यू से निकला है और फतुआ में जाकर मिलता है। ट्रिब्यूटरीज इसका मोरहर है, मदार है, धरधा है। Second important river south Bihar का माना जाता है इसको। फल्गु जो है ये हजारीबाग प्लेट्यू से निकला है, लीलाजन प्लस मोहाना मिलकर, दो नदी मिलकर फल्गु बनाता है और पुनपुन नदी में मिलती है ये। पुनपुन फाइनली आकर फल फतुआ के आसपास गंगा में मिल जाता है। विष्णुपद जो टेम्पल है इसी पे बना हुआ है गया में, फल्गु नदी के किनारे ही। और इसको इनलाइटमेंट जो बुद्धा को जो इनलाइटमेंट मिला था इसी नदी पे मिला था। कुछ इसके इंपॉर्टेंट अदर कुछ इंपॉर्टेंट रिवर जो क्यूल है, पचाने है, सकड़ी है, अजय है, चंदन है, घाघड़ है, चानन है, ओके। तो आगे देखेंगे क्लाइमेट जलवायु। आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपना फीडबैक देना ना भूले, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें। जय हिंद।